So hello everyone, I am Riddhi and you watching Sky Is The Limit. तो स्टूडेंट्स बहुत टाइम से मुझे कमेंट कर रहे थे कि भैया हम लोगों का रिजल्ट कब आउट होगा, EVEN SEMESTER जो होगा, जो फाइनल सेमेस्टर के स्टूडेंट्स है जिनका जुलाई में हो रहा है उनका तो अगस्त तक निकल जाएगा, पर जो हम लोगों का अगस्त में जो आपका एग्जामिनेशन है EVEN SEMESTER उसका रिजल्ट कब तक आउट होगा, ये स्टूडेंट्स क्वेश्चन कर रहे हैं। तो डेफिनेटली मैं ट्राई करूंगा उनका क्वेश्चन का आंसर देना इस वीडियो में, आपको दिखाऊंगा एक अपडेट है। उसके साथ साथ अभी school college open हो रहा है कोविड फ्री जोन्स पे, पर कहाँ पे ओपन हो रहा है वो भी हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक देखना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, इंडिया टुडे में ये आया है, Maharashtra schools to reopen in Covid free zones for physical classes. Maharashtra जहाँ पे सबसे ज़्यादा केसेस आए थे, सबसे ज़्यादा जो स्टेट सफ़र किया था कोविड के क्राइसिस में, वहाँ पे बोला जा रहा है जो कोविड फ्री जोन्स है वहाँ पे फिजिकल क्लासेस चालू होगा। क्या बोला जा रहा है चलिए हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। Uh, the government of Maharashtra has decided to reopen the schools in the state in areas that are currently free of COVID-19 cases. The school will reopen for offline classes in these COVID-free zones from next week as per the government. Maharashtra Minister of School Education Varsha Gaikwad uh, said that the schools in Maharashtra will open in COVID-free zones from July 12 for physical classes. The school will only reopen for students of higher classes class 8 to 12। मतलब क्लास 8 टू 12 के जो जो स्टूडेंट्स हैं महाराष्ट्र का, उनका जो कोविड फ्री जोन में जो जो स्कूल्स एस्टैब्लिश्ड हैं वो सिर्फ स्टूडेंट्स का, मतलब स्कूल भी कोविड फ्री जोन में होना पड़ेगा, स्टूडेंट जहाँ पे रहते हैं वो स्टूडेंट्स भी कोविड फ्री जोन में ही रहना पड़ेगा, तभी वो अलाउड है स्कूल्स आने के लिए। तो ये यहाँ पे बोला जा रहा है, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। ऑलरेडी आपको पता है कि बिहार में बात हुआ है कि आपका ओपन हो रहा है 50% अटेंडेंस के, अटेंडेंस के साथ। उसके साथ साथ अभी महाराष्ट्र भी बोल रहे हैं अपना जो school college है वो ओपन करेंगे। स्कूल स्पेशली यहाँ पे क्लास 8 टू 12 स्टूडेंट्स के लिए नेक्स्ट वीक से ओपन कर सकता है महाराष्ट्र, यही यहाँ पे बोला गया है, जो कि डेफिनेटली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। अभी देखना पड़ेगा west bengal फाइनली कब तक अपना school college ओपनिंग के बारे में सोचते हैं। पर यहाँ पे एक कंडीशन दिया गया है school college ओपनिंग के बारे में कि आपका जो जो टीचर्स होंगे, स्टाफ होंगे, सभी को वैक्सीनेट करना पड़ेगा। होपफुली किसी भी स्टेट जब भी ओपन करेंगे ये डेफिनेटली फॉलो करें कि teacher, staff, students mainly college के जिनके लिए वैक्सीनेशन आउट हो चुका है 18 ईयर प्लस, उनको तो डेफिनेटली वैक्सीनेशन के लिए अलाउ करना चाहिए कि विदाउट वैक्सीनेशन कॉलेज में एंट्री नहीं मिलेगा। एंड जो टीचर्स एंड स्टाफ्स है उनको भी वैक्सीनेशन लेना पड़ेगा school college में आने के लिए। तो ये डेफिनेटली मुझे लगता है कि फॉलो करना चाहिए सभी स्टेट को। अब चलिए जो और एक अपडेट है वो भी मैं आपको दिखा देता हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो अपडेट। आपका रिजल्ट जो अगस्त में एग्जामिनेशन होगा उसका रिजल्ट कब तक आएगा आपका EVEN SEMESTER का।
तो ये जो अपडेट है आप देख सकते हैं, ये अपडेट आया है आपका आनंद बाजार पत्रिका में। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, স্নাতক অগ্রাধিকারের ভিত্তিতে চূড়ান্ত সেমিস্টারের ফল প্রকাশ করা হবে একত্রিশ আগস্টের মধ্যে এবং অন্তর্বর্তী সেমিস্টারেরও ফল প্রকাশ করা হবে একত্রিশ আগস্টের মধ্যে। मतलब यूजी के जो जो स्टूडेंट्स है आपका रिजल्ट आउट होगा थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त के अंदर, यहाँ पे क्लियरली बोल दिया गया है। एंड ये भी बोला जा रहा है স্নাতকদের উচ্চশিক্ষার কথা ভেবেই চূড়ান্ত সেমিস্টারের ফলাফলের উপর গুরুত্ব দেওয়া হয়েছে। मतलब जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनका जल्दी खत्म करने के लिए ये डिसीजन आया है। होपफुली आपका अगस्त का सेकंड थर्ड वीक करके ही जो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स है उनका रिजल्ट आ जाए। अगस्त लास्ट करके जो यूजी का इंटरनल स्टूडेंट्स है, मतलब एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स है, उनका रिजल्ट आउट हो। उसके बाद স্নাতকোত্তর ফাইনাল সেমিস্টারের পরীক্ষা ফল প্রকাশ হবে একত্রিশ আগস্টের মধ্যে এবং অন্তর্বর্তী সেমিস্টার পরীক্ষা নিতে হবে আগস্টের মধ্যে, ফল প্রকাশিত হবে সেপ্টেম্বরের মধ্যে। मतलब जो पीजी स्टूडेंट्स है आपका फाइनल ईयर का जो आपका रिजल्ट आउट होगा वो थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त के अंदर होगा। एंड जो आपका एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स है उनका क्या होगा, उनका जो रिजल्ट आउट होगा सितंबर के अंदर उनका रिजल्ट आउट होगा। तो यही यहाँ पे बोला जा रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट था, वो भी मैंने आपका क्लियर कर दिया। तो होपफुली जो जो यूनिवर्सिटी अगस्त का फर्स्ट सेकंड करके एग्जामिनेशन ले रहे हैं वो अगस्त का एंड करके या फिर सितंबर फर्स्ट वीक करके यूजी का बात कर रहा हूँ, आपका रिजल्ट आउट कर दे। एंड डेफिनेटली आपका अगस्त लास्ट तक आपका यूजी के जो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स है उनका रिजल्ट आउट हो जाएगा। एंड पीजी के जो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स है उनका भी थर्टी फर्स्ट अगस्त के अंदर रिजल्ट आउट हो जाएगा। पर पीजी के जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स है उनका एक्चुअली सितंबर के अंदर रिजल्ट आउट होगा। तो टोटल आपका होपफुली रिजल्ट के बारे में सब कुछ क्लियर हो गया है। अभी एग्जामिनेशन के बारे में आप लोग फोकस कीजिए। ऑलमोस्ट सभी यूनिवर्सिटी बोल दिए हैं कि ऑनलाइन में ही एग्जामिनेशन होगा, तो आपको डरने का जरूरत नहीं है। प्रिपरेशन लीजिए एग्जामिनेशन का, होपफुली सभी का अच्छा होगा। यही था आज का दो बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट। वीडियो कैसा लगा डेफिनेटली कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जल्द नया वीडियो के साथ फिर सब लोगों से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।